गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार, प्रणाम, राधे राधे। आज के इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं obsessive compulsive disorder, mental health nursing GNM second year, mental health का पोर्शन एएनएम के अंदर भी बच्चों है, फर्स्ट ईयर के अंदर भी, ठीक है। तो ये ऑब्सेसिव Compulsive disorder जिसमें OCD शॉर्ट में है OCD, ऑब्सेसिव Compulsive disorder, इसके बारे में बात करने वाले हैं। सभी लाइव आ जाए बच्चों, फटाफट लाइव आ जाए, क्लास इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसके बारे में बात करते हैं, OCD डिजीज के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर करें स्टार्ट, सब कुछ ठीक है, आवाज आवाज सब ठीक है, करते हैं स्टार्ट। देखिएगा, इस क्लास को पूरा पूरा करें। इस क्लास का जो अभी जो OCD है वो पूरी पूरी क्लास को करें, बीच में डिस्कनेक्ट ना हो। इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपके कई ऐसे लक्षण हैं जो आपको आपके खुद के अंदर देखने को मिलेगा। अब बच्चों देखिएगा, ऑब्सेसिव ऑब्सेशन होना, ऑब्सेशन होना, और ये है कंपल्सिव या एक्टिविटी। तो इसके अंदर ऑब्सेसिव Compulsive disorder है, इसके अंदर दो प्रकार का डिसऑर्डर है। जो OCD बीमारी है इसके अंदर दो प्रकार की बीमारी है बच्चों, ध्यान रखना। आपने देखा होगा ऑब्सेशन, इसके अंदर क्या होता है, unwelcome, unwelcome, unwelcome idea come in the mind, come in the mind. Mind के अंदर क्या होता है, अनवेलकम आइडिया आता है। इस प्रकार से अपन कह सकते हैं कि obsession is a thinking disorder. ये क्या है बच्चों, थिंकिंग डिसऑर्डर है, थिंकिंग डिसऑर्डर है, थिंकिंग डिसऑर्डर या थॉट डिसऑर्डर बोल सकते हैं। इसके अंदर ऑब्सेशन के अंदर उस व्यक्ति के अंदर क्या आ रहा है, थॉट आ रहा है, एबनॉर्मल थॉट आ रहा है, unwelcome idea come in the mind, unwelcome idea आ रहा है। उसके बाद में बात करते हैं ये कंपल्सिव <coughs> ये है एक एक्टिविटी डिसऑर्डर है, एक्टिविटी डिसऑर्डर, एक्टिविटी डिसऑर्डर। तो इस प्रकार से अंदर, इसके अंदर अपन बात करें कि दो प्रकार के डिसऑर्डर से मिलकर के एक OCD का फॉर्मेशन होता है। एक के अंदर तो एक पहला जो वर्ड है इसका मतलब है कि unwelcome idea come in the mind. एक व्यक्ति है उसके अंदर अनवेलकम आइडिया आएगा और उस अनवेलकम आइडिया की वजह से क्या करता है व्यक्ति, एक्टिविटीज करता है। तो इस प्रकार से ऑब्सेसिव Compulsive disorder, जिसके अंतर्गत एक तो थिंकिंग डिसऑर्डर का पोर्शन होता है, obsession is a thinking disorder, और कंपल्सिव है ये एक्टिविटी डिसऑर्डर का है। ये बहुत ही खतरनाक कंडीशन होती है। अब इसके अंदर व्यक्ति के अंदर हमेशा कई प्रकार के, जैसे आपने देखा होगा एक व्यक्ति है वो बार बार हाथ धोता है, है ना, जैसे बार बार हाथ धोना, बार बार हाथ का धोना, बार बार क्या करता है व्यक्ति, हाथ धोता है। क्यों भाई? उसके दिमाग के अंदर आता है कि मेरे हाथ गंदे हो गए हैं, मेरे हाथ क्या हो गए, गंदे हो गए हैं। वो जा करके क्या करेगा, हाथ धोएगा। हाथ धोने के बाद में वापिस आता है, फिर बाद में बोलता है कि नहीं मेरे वापिस हाथ गंदे हो गए हैं, इस प्रकार से मेरे हाथ गंदे हो गए, डस्ट लग गई है। तो उसके दिमाग में एक अनवेलकम आइडिया आया, पर जबकि उसके हाथ में को, कोई गंदगी नहीं लगा हुआ है, परंतु उसके दिमाग में अनवेलकम आइडिया आएगा और उस आइडिया की वजह से वो व्यक्ति हाथ धोने के लिए जाता है, वो एक्टिविटीज करता है। तो दिमाग के अंदर हाथ धोने के लिए उसकी थिंकिंग आया, ये तो है ऑब्सेशन। और उसके बाद में वो जाकर के वहां पे एक्टिविटीज करता है, वो हाथ को धोता है, ये क्या है, एक कंपल्सन है, ठीक है। तो इस प्रकार से unwelcome idea come in the mind, जब अनवेलकम आइडिया आएगा उस कंडीशन में व्यक्ति वो कार्य को करता है, परंतु उस कार्य को करने के बाद में भी उसको संतुष्टि नहीं मिलती है, इसको बोलते हैं ऑब्सेसिव Compulsive disorder. अंडरस्टैंड? तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। करेंगे बातें, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल उसमें बात करेंगे। तो देखिएगा बच्चों, सबसे पहले बात करते हैं ऑब्सेसिव Compulsive disorder एक प्रकार का न्यूरोटिक डिसऑर्डर है। ये क्या है बच्चों, एक न्यूरोटिक डिसऑर्डर के अंदर आता है OCD, जिसमें मुख्य दो विशिष्ट लक्षण पाए जाते हैं। एक तो होता है ऑब्सेशन, ऑब्सेशन बोल दो या ऑब्सेसिव बोल दो, ठीक है। एक तो होता है ऑब्सेशन, एक होता है कंपल्सन। ऑब्सेशन व्यक्ति में आने वाले अवांछित विचार होते हैं, अनवेलकम आइडिया होते हैं, अनवेलकम उनका थिंकिंग होता है, जो व्यक्ति के मन मस्तिष्क में चिंता या तनाव उत्पन्न करते हैं। मैंने आपको बताया कि उस, वो उसके व्यक्ति के दिमाग में है कि मेरे हाथ गंदे हो गए हैं, उसमें डस्ट लग गई है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर उसके अनवेलकम आइडिया आता है, जिसकी वजह से वो टेंशन में जाता है।
तथा ये विचार व्यक्ति के मन में बार बार आते हैं, है ना। उसके अंदर ये जो थॉट है, थिंकिंग है, वो रिपीटेड आती रहती है कि मेरे हाथ गंदे हो गए, गंदे हो गए, वो तनाव में आ जाता है। और इस अवांछित विचारों के प्रभाव में व्यक्ति में कुछ बाध्यता क्रियाएं उत्पन्न होती है जो कि अतार्किक वो वास्तविक उद्देश्य पूर्ति से परे होती है और इन क्रियाओं को पूरा करने के बाद में रोगी को कोई खुशी महसूस नहीं होती है। मतलब इस प्रकार के अनवेलकम आइडिया उसके दिमाग में अंदर आता है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर वो क्या करता है, वो वास्तविक उद्देश्य को उद्देश्य के उद्देश्य की प्राप्ति करने के लिए, मतलब हाथ गंदे हो गए हैं तो वो क्या करेगा, धोने के लिए जाएगा। परंतु इस प्रकार से इन क्रियाओं को पूरा करने के बाद में भी, हाथ धोने के बाद में भी कोई खुशी महसूस नहीं होती है। वो तो आकर के बैठा ही था और बोलता है कि मेरे तो हाथ वापस गंदे हो गए। तो इस प्रकार से तो इसका तो कोई इलाज नहीं है। तो इस प्रकार से अनवेलकम आइडिया आएगा, व्यक्ति बार बार एक्टिविटीज करेगा, ठीक है, बार बार वो क्या करेगा, एक्टिविटीज करेगा, ये कंडीशन होती है। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल किसका दिया हुआ है, देखो, एक व्यक्ति को उनके हाथों को गंदा होने का बार बार असामान्य अनुभव होता है। इन्हें व्यक्ति के अंदर गंदगी के प्रति ऑब्सेसिव विचार कहते हैं। इस गंदगी के अनुभव को ऑब्सेशन की पूर्ति के लिए व्यक्ति बार बार अपने हाथों को धोता है, जबकि उनके हाथ साफ है, फिर भी बार बार उनके मन में गंदगी का रोगग्रस्त एहसास बैठा रहता है और हाथों को बार बार धोना एक कंपल्सिव प्रक्रिया कहलाती है। ठीक है, तो इस प्रकार से कंडीशन देखने को मिलती है बच्चों। आया समझ में? अब बात करते हैं, एक बात और कर लेते हैं, थोड़ा सा और आपसे आपसे बात कर लेते हैं। जैसे मोस्टली बहुत सारी कंडीशन, ऐसी कंडीशन आप लोगों को भी देखने को मिलेगी, जैसे लॉक लगाना, ताला लगाना, लिख दो ताला, ताला लगाना, रूम का ताला लगाया, अपने ताला, ताला लगाने के बाद में वो मेन गेट तक गया। मेन गेट पे जाने के बाद में उसके, उस व्यक्ति के दिमाग में आया कि मैंने ताला लगाया या नहीं लगाया। उसके अंदर दिमाग के अंदर अनवेलकम आइडिया आया कि मैंने लगाया था या नहीं लगाया। उसके दिमाग में आइडिया आया, वो फिर मेन गेट से वापस आता है, आने के बाद में देखता है तो लॉक तो लगा हुआ है। फिर बाद में वो तो भी वो लॉक को क्या करता है, खींचता है कि कहीं खुला न रह जाए। फिर बाद में वो व्यक्ति वापस जाता है, मेन गेट पे जाता है, उसके दिमाग में आया कि मैंने लॉक नहीं लगाया।
अनवेलकम आइडिया आया और फिर बाद में वो वापस आता है, लॉक को देखता है और खींचता है कि लॉक तो लगा हुआ है। तो इस प्रकार से उसके दिमाग के अंदर वहाँ गेट तक जाता है, उसके दिमाग में अंदर आया है अनवेलकम आइडिया कि मैंने लॉक लगाया नहीं है। तो फिर बाद में वो क्या करता है, देखने के लिए आता है, वो एक्टिविटीज करता है। तो इस प्रकार से आना जाना करता है। तो ये एक OCD है, ठीक है। अब बात करते हैं ऑब्सेसिव एवं कंपल्सिव की विशेषता क्या होती है। उसको शंका विचार, ऑब्सेसिव का मतलब क्या होता है, शंका होता है उसको। इसकी विशेषता क्या होती है, दोनों की विशेषता के बारे में बात करते हैं कि ऑब्सेसिव की विशेषता क्या होती है, कंपल्सिव की विशेषता क्या होती है। ऑब्सेसिव एक थिंकिंग डिसऑर्डर है। ये विचार अतार्किक व सिर्फ काल्पनिक विचार होते हैं। वो अपने काल्पनिक के आधार पर करता है। इसके अंदर ऐसा नहीं है कि ये हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है, अकाल्पनिक होता है। इस प्रकार से ये काल्पनिक विचार होते हैं, अतार्किक विचार होते हैं, व्यक्ति के मन मस्तिष्क भाग में उत्पन्न होते हैं, परंतु चैतन्य भाग इसके बारे में जागरूकता नहीं होता है। व्यक्ति की अंतर्दृष्टि उपस्थित रहती है। इसमें व्यक्ति प्रतिरोध प्रतिरोध करना चाहता है परंतु रोक नहीं पाता है। मतलब इस प्रकार से जैसे मैंने आपको बताया कि लॉक लॉक लगाने के बाद में मेन गेट जाने के मेन गेट पे जाता है, तब बोलता है कि मैंने लॉक तो बंद किया है या नहीं किया है, बोलता है कि अरे अरे कर दिया होगा, परंतु वो प्रतिरोध करता है, परंतु उसका मन नहीं मानता है। तो वो फिर क्या करता है कि सीढ़ियों पे चढ़ते हुए सेकंड मंजिल पे जाकर के उस रूम को देखता है तो लॉक लगा हुआ। तो इस प्रकार की कंडीशन उस व्यक्ति के अंदर देखने को मिलती है। इसमें व्यक्ति प्रतिरोध करना चाहता है परंतु रोक नहीं पाता है, वो एक्टिविटीज करता है। जैसे मैं कहूं कि हाथ धोने वाली प्रक्रिया मैंने आपको बताई, वो हाथ धोकर के आया और उसके बाद में उसके दिमाग के अंदर आया कि मेरे हाथ गंदे हो गए हैं। वो बोल रहा है कि अरे नहीं हुआ है, परंतु वो उसका मन नहीं मानता है और वो जाकर के वापस नल को खोलता है और हाथ को धोता है, ठीक है। ये कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है, ऑब्सेशन के अंदर। उसके बाद में है कंपल्सन। कंपल्सन या बाध्यता, ये क्रिया व्यक्ति व्यक्ति में उत्पन्न चिंता को कम करने में सहायता करती है। ये क्रिया व्यक्ति में उत्पन्न चिंता को कम करने में सहायता करती है। कैसे कम करेगी बच्चों? जैसे मैं कहूं कि हाथ धोना है, हाथ गंदे हो गए हैं, तो क्या करेगा वो जाएगा, बोलेगा हाथ गंदे हो गए, उसको तनाव और टेंशन में आ गया कि सब क्या करें, उसको मन नहीं लग रहा है। तो ऐसी कंडीशन में वो क्या करेगा, हाथ धोएगा, हाथ धोने से बोलेगा अच्छा अब मैं ठीक हूं, परंतु उसके दिमाग के अंदर तो इस प्रकार की कंडीशन तो चलती रहती है, ठीक है। तो इस प्रकार से उसको क्या होता है, टेंशन रिलीफ फ्रॉम टेंशन से रिलीफ मिलता है उसको। ये क्रिया काल्पनिक अतार्किक विचारों के विरुद्ध की जाती है।
ये समय को बर्बाद करने वाली क्रियाएँ होती है, समय को बर्बाद करने वाली क्रियाएँ होती है। बच्चों एक एग्जाम्पल आपको और देता हूं, एक एग्जाम्पल और देता हूं, देखिएगा। एक OCD वाला पर्सन है, एक व्यक्ति पूजा करता है, बार बार पूजा करेगा, पूजा करना, पूजा करना, पूजा करना। जैसे इस प्रकार से OCD वाले डिसऑर्डर वाले लोग होते हैं ना, जैसे घर में पूजा कर रहे हैं तो घर में पूजा करने का तो कुछ टाइम होता है, कुछ आधा घंटा, पंद्रह बीस मिनट, मैक्सिमम एक घंटा मान लो, कोई ऐसा लोग है, नहीं तो पांच दस मिनट में हो जाती है। अब घर में पूजा कर रहा है, सुबह चार बजे उठता है, उसके बाद में सुबह चार बजे से लेकर के सब मंदिर मंदिर धो करके सब अपने स्नान वानान करके पूजा करने में वो घंटी लेकर के स्टार्ट हो जाता है। अब पूजा करता रहता है, घर वाले भी देखते रहते हैं कि भाई बहुत टाइम हो गया है, परंतु उसको बोलते हैं, घर वाले बोलते हैं कि इतना टाइम क्यों लगाते हो, तो बोलते हैं कि मेरे को पूजा करना अच्छा लगता है और पूजा करने से शांति मिलती है, तो वो पूजा करता रहता है, करता रहता है। ठीक है भाई। अब उसके बाद में सुबह चार बजे से लेकर के नौ बजे तक घर में पूजा किया, उसके बाद में वो दुकान पे जाता है और दुकान पे जाने के बाद में फिर वो दुकान का शटर खोल करके अपने अगरबत्ती लगा करके घंटी ले लिया हाथ में और वो घंटी बजा रहा है, पूजा कर रहा है। लोग वहां पे दुकान पे आ गए हैं सामान लेने के लिए, वेट कर रहे हैं, परंतु वो अपने धुन में ही है, वो व्यक्ति अपने धुन में ही है, अपने पूजा करता ही रह रहा है, करता ही रह रहा है, कर ही रहा है। ठीक है। अब उस प्रकार से वो वहां के लोग हैं, वो वेट कर रहे हैं कि भाई कब पूजा कंप्लीट होगा और कब मेरे को सामान देंगे। परंतु फिर बाद में वो दुकान से भी निकल करके मंदिर के सामने, उस दुकान के सामने एक मंदिर है गांव में, वहां पे चला जाता है और उसके बाद में वहां पे वो पूजा करना स्टार्ट कर देता है। लोग इस प्रकार से यहाँ पे इधर देख रहे थे, फिर बाद में मंदिर इधर था तो इधर देखने लग गए कि कैसे लें सामान, है ना, वो इस प्रकार से क्यों कर रहा है। फिर बाद में वो बारह बजे दिन में पूजा करके वापस आता है। फिर वहां के जो दुकान पे लोग आए कि आप इतना लंबा पूजा करते हैं, क्या होता है? तो वो बोलता है कि मेरे पास इस प्रकार से पूजा करने का मन में एक ऐसा भावना आता है, आइडिया आता है और इस इस प्रकार से मैं पूजा करता हूं तो मेरे को शांति मिलती है। ठीक है, तो इस प्रकार से उसके पूजा करने का मन में विचार आता है और वो बार बार एक्टिविटीज कर देता है। अब सुबह, रात में सुबह अर्ली मॉर्निंग के अंदर चार बजे उठा हुआ व्यक्ति बारह बजे तक रेगुलर वो पूजा ही करता रहता है। उसके दिमाग में आइडिया आता है, उसमें संतुष्टि के भावना भाव आते हैं। तो इस प्रकार की प्रक्रिया वो बार बार करता रहता है, जिसकी वजह से उसको दिमाग में ये रहता है कि मेरे को शांति मिलती है। ठीक है, पूजा करने से तो शांति मिलती है, परंतु इतना लंबा पूजा करने से शांति नहीं मिलती है। तो इस प्रकार की कंडीशन देखने को मिलती है, जिसको क्या बोलते हैं, OCD कहते हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से समय की बर्बादी हुई कि नहीं हुई बच्चों? बिल्कुल हुई। और कई उदाहरण आगे बताऊँगा बच्चों, देख लीजिएगा। उसके बाद में इन क्रियाओं के संपन्न होने पर भी व्यक्ति को प्रसन्नता का अनुभव नहीं होता है। अब पूजा किया, बारह एक बजे आया, फिर बाद में शांति की बात करें, परंतु फिर बाद में उसके दिमाग में है, फिर बाद में कुछ न कुछ और आइडिया आते रहते हैं, वो खुश नहीं है, ठीक है। तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। तो ये तो हो गया बच्चों एक basic introduction of the OCD and definition. तो OCD और <coughs> OCD के अंदर आपको इंट्रोडक्शन के बारे में बात करें, OCD एक न्यूरोटिक डिसऑर्डर होता है। OCD के अंदर दो प्रकार के डिसऑर्डर मिलकर के एक बीमारी होती है जिसको OCD कहा जाता है। OCD की full form obsessive compulsive disorder होता है। ऑब्सेसिव जिसके अंतर्गत unwelcome idea come in the mind, mind के अंदर अनवेलकम आइडिया आता है, और कंपल्सिव जिसके अंतर्गत अनवेलकम आइडिया की वजह से उसको क्या करता है, वो एक्टिविटीज करता है, ठीक है। तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, OCD कहलाती है, ठीक है। अब बात करते हैं इटियोलॉजी के बारे में बात करें। इटियोलॉजी के अंदर आनुवांशिकता ये मोस्टली देखने को मिलता है। इस रोग में एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर की अत्यधिक संभावना होती है। इनकी आनुवांशिक संसरण की संभावना निम्न प्रकार से होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आनुवांशिकता भी, आनुवांशिक भी जेनेटिक भी कोज करता है। होने वाली संतान के अंदर जो OCD वाली बीमारी है वो ट्रांसफर हो सकती है, जिसके अंतर्गत मोनोजाइगोटिक ट्विंस और डाइजाइगोटिक ट्विंस के अंदर, मोनोजाइगोटिक ट्विंस जिसके अंतर्गत जो स्पर्म और ओवम है ना, सिंगल स्पर्म और शिवम सिंगल ओवम के द्वारा जो ट्विंस बेबी है ना, ट्विंस बेबी होता है, उसके अंदर 80 टू 90 परसेंट जो ये जेनेटिक ट्रांसफर होने की संभावना रहती है। साथ ही साथ में डाइजाइगोटिक के अंदर क्या होता है, दो स्पर्म और दो ओवम है ना, जिसकी वजह से ट्विंस बेबी का निर्माण होता है, जिसके अंतर्गत 50 परसेंट होने की संभावना होती है, ठीक। तो इस प्रकार से आनुवांशिकता जिसके अंदर मोनोजाइगोटिक ट्विंस और डाइजाइगोटिक ट्विंस के अंदर ये स्प्लिट होने की संभावना रहती है। रोगग्रस्त माँ बाप से बच्चों में, माँ बाप से बच्चों में कितना होता है, पेरेंट्स से 30 टू 50 परसेंट होता है, ठीक है। तो आनुवांशिकता के अंदर देख लिया। आयु वर्ग के बारे में बात करते हैं, जिसके अंतर्गत बाल्यावस्था में रोग होने की संभावना 50 परसेंट होती है। एडल्ट के अंदर ये रोग होने की संभावना 50 से 30 परसेंट तक होती है। मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि इसके अंदर चाइल्डहुड के अंदर होने की संभावना ज्यादा होती है एडल्ट की तुलना में OCD की, ठीक है, ये ध्यान रखना है। उसके बाद में तीसरा है तनावपूर्ण स्थिति। एडिंग डालिएगा बच्चों, तनावपूर्ण स्थिति।
तनावपूर्ण स्थिति। तीसरा कारण है तनावपूर्ण स्थिति। तनावपूर्ण स्थिति OCD से उत्पन्न होने के लिए तनावपूर्ण परिस्थितियों बड़े लेवल पे जिम्मेदार होती है। वो ऐसी स्थितियों में रोग की गंभीरता भी अधिक होती है। रेगुलर वो टेंशन प्रेशर में रहता है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर ये जो OCD वाली बीमारी है वो होने की संभावना ज्यादा होती है। दूसरा होता है दिमागी संक्रमण, ब्रेन का संक्रमण, streptococcal infection, central nerve system में विकार उत्पन्न कर देते हैं, मानसिक लक्षणों को बढ़ाते हैं। अरे भाई, ब्रेन के किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम है तो वो कोई न कोई बीमारी या मेंटल डिस्टर्बेंस है वो उत्पन्न करता ही है, ठीक है। उसके बाद में अदर न्यूरोलॉजिकल डिस्टर्बेंस, जिसमें ब्रेन न्यूरोलॉजिकल डिस्टर्बेंस जिसके अंदर क्या होगा, ब्रेन इंजुरी, उत्तेजक पदार्थों के सेवन से उत्पन्न विकार, कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग, किसी कारण से मस्तिष्क में सेरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर के लेवल में वृद्धि आदि इस विकार से उत्पन्न होने होने व बढ़ाने में सहायक होती है। तो इस प्रकार से न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, ब्रेन का किसी भी प्रकार का इंफेक्शन है, संक्रमण है, ठीक है, या ट्यूमर वाली कंडीशन है, या ब्रेन के अंदर पाए जाने वाले जो न्यूरो ट्रांसमीटर होते हैं, न्यूरोकेमिकल्स होते हैं, जैसे सेरोटोनिन है, इसके लेवल यदि बढ़ जाते हैं तो इस प्रकार की कंडीशन उत्पन्न होती है या देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये बात आपको क्या रखना है बच्चों, केप्ट इन द माइंड के अंदर रखना है। दूसरे ऐसे बच्चे होते हैं जिसकी इंटेलिजेंस पावर कम होती है, जो आईक्यू लेवल होता है वो कम होता है, लो इंटेलिजेंस लेवल है ना, आईक्यू लेवल कम होता है, जिसमें मैंने आपको बताया था बच्चों, कल ही आपको क्लास करवाया था, नॉर्मल आईक्यू लेवल कितना होता है, कौन लिखेगा? Normal IQ level, normal IQ level कौन लिखेगा बच्चों बताइएगा, जो रेगुलर क्लास करता होगा वो बताएगा। लिखो नॉर्मल आईक्यू लेवल कौन लिखेगा? मेंटल रिटार्डेशन के अंदर आईक्यू लेवल मैंने बताया था कल आपको, लिखिए लिखिए, हाँ ठीक लिखा। रवि लिखा है 70 से लेकर के 110, 90 से लेकर के 110, ठीक है, 90 से 110 होता है बच्चों, या 90 से लेकर के 109 तक, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है बच्चों। हाँ, 90 से 109, हाँ ठीक है ठीक है। तो इस प्रकार से आईक्यू लेवल को भी आपको ध्यान रखना है। 90 से लेकर के 109 आईक्यू लेवल होता है, वो नॉर्मल होता है। आईक्यू लेवल का बच्चों फॉर्मूला लिखिएगा, किस प्रकार से निकालते हैं फॉर्मूला, ये भी लिखो बच्चों, ठीक है। तो इस प्रकार से उसके बाद में है मनोरचनाओं की असफलता, डिफेंस मैकेनिज्म अपनाते हैं, है ना। आइसोलेशन, व्यक्ति है जो अपने एक ही जगह पे अकेला है, एक ही रूम में है या अकेला अकेला पड़ गया है, या रिएक्शन फॉर्मेशन और अनडूइंग की मनोरचना की असफलता होने पर ये रोग उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है ना। <coughs> उसके बाद में कई ऐसे वातावरण कारण भी होते हैं, वातावरणीय कारण भी, अविवाहित, उच्च वर्ग व शिक्षित वर्ग में असंतुष्ट की भावना, ठीक है। तो ये बेसिक लक्षण है। आप जब भी पढ़ते हैं मेंटल डिसऑर्डर, जिसके अंतर्गत मोस्टली जो साइन सिम्टम देखने को मिलते हैं वो इस प्रकार से बेसिक सिम्टम ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, क्या क्या सिम्टम, साइन सिम्टम के बारे में बात किए। सबसे पहले है अनुवांशिकता। अनुवांशिकता जिसमें मोनोजाइगोटिक ट्विंस और डाइजाइगोटिक ट्विंस के बारे में बात किए। ऐसे माता और पिता जो पेरेंट्स है वो इस बीमारी से ग्रसित है तो संतान में होने की संभावना 50% होती है। आयु वर्ग जिसके अंदर बाल्यावस्था में ज्यादा होता है, एडल्ट एडल्ट अवस्था की तुलना में तनावपूर्ण स्थिति में रहता है, लंबे समय तक तनावपूर्ण में रहता है, तो ऐसी कंडीशन में OCD होने की संभावना ज्यादा होती है। दिमागी संक्रमण, कोई ब्रेन का इंफेक्शन है या ट्यूमर है, ऐसी कंडीशन के अंदर क्या होगा। उसके बाद में other neurological disorder, neurological disorder जिसके अंदर brain injury, carbon monoxide poisoning है ना, या ब्रेन के अंदर सेरोटोनिन लेवल है उसका लेवल क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, उसकी वजह से, और आईक्यू लेवल जिसका कम है, और उसके बाद में जो डिफेंस मैकेनिज्म अपनाते हैं उस कंडीशन में भी क्या होता है, वो असफल हो जाते हैं, तो क्या हो जाता है, OCD वाली कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। उसके बाद में एनवायरमेंटल फैक्टर जिसमें अविवाहित होना, उच्च वर्ग जो या शिक्षित वर्ग में असंतुष्टि की भावना होने पर भी क्या होता है, OCD वाली बीमारी होती है, ठीक है। तो <coughs> उसके बाद में बात करते हैं साइन सिम्टम के बारे में बात करें। देखो बच्चों, साइन सिम्टम के बारे में बात करते हैं। व्यक्ति में निम्न शंकाओं की उपस्थिति होती है। अब देखिएगा, कहानी को पूरा देखते रहिएगा। अब कहानी को देखे बच्चों, सबसे पहले लिखा हुआ है गंदगी के शंका के विचारों की उपस्थिति होना। मैंने आपको बताया था कि व्यक्ति के हाथ में क्या है, गंदगी लग गई है, ऐसा उसको ऑब्सेशन होता है और जिसकी वजह से क्या करता है, एक्टिविटीज करता है, कंपल्सन प्रक्रिया अपनाता है। दूसरी बात, दूसरा उदाहरण देखिए बच्चों, दूसरा उदाहरण को लिखिएगा।
उसके घर में उस, इस प्रकार के जो पर्सन होते हैं उनके घर में कोई गेस्ट लोग भी आते हैं ना, गेस्ट लोग, गेस्ट लोग आते हैं, गेस्ट लोग आएँगे तो आएँगे तो वहाँ पे रूम में बैठेंगे, हाँ बैठेंगे। मान लीजिए टीवी चल रहा है, कुछ चैनल को चेंज करना है तो रिमोट का भी यूज करेंगे। उसके बाद में खाना खाए पिए और उसके बाद में वार्तालाप हुई और उसके बाद में वापस चले गए। जैसे ही गेस्ट लोग आने के बाद में जो बेडशीट पे बैठे हैं, रिमोट चलाए हैं, इधर उधर इस एरिया के अंदर घूमे हैं, उसके बाद में वो कुछ समय के बाद, काफी समय के बाद में वो घर चले जाते हैं। तो जैसे ही वो बाहर निकलते हैं उसके बाद में वो रूम को बंद करता है। उसके दिमाग में ये आता है कि सारा रूम को गंदा हो गया, ये सारा रूम क्या हो गया, गंदा हो गया है, ये बेडशीट गंदी हो गई है क्योंकि वो उनके ऊपर बैठे हैं। यहाँ तक भी उस व्यक्ति को ये रहता है कि ये जो रिमोट यूज किया गया है, टीवी का यूज किया है, इस प्रकार से चैनल को चेंज किया है, ये भी क्या हो गया, गंदा है, तो इसको भी जा करके वो क्या करेगा, धो देगा और पूरा रूम को तो पानी से धो देगा, पूरी सीढ़ियाँ धोना स्टार्ट कर देगा। तो इस प्रकार से उसके दिमाग के अंदर क्या आता है, अनवेलकम आइडिया देखने को मिलता है और जिसकी वजह से वो एक्टिविटीज करता है। ठीक है, तो इस प्रकार से गंदगी की शंका के विचार की उपस्थिति, असुरक्षा के शंका के विचार की उपस्थिति होना, लैंगिक संबंधों संबंधी शंका विचारों की उपस्थिति होना, धर्म दर्शन संबंधी ऑब्सेसिव थॉट, मैंने आपको बता पूजा पूजा कर रहा है, पूजा कर रहा है, वो बार बार पूजा ही करता रहता है, लंबे समय से पूजा करता है। घर वाले भी पूछते हैं, दुकान पे भी लोग पूछते हैं भाई इस प्रकार से आप इतना लंबा टाइम तक पूजा के अंदर क्यों लगाते हो? वो बोलता है कि मेरे दिमाग में इस प्रकार से आता है कि पूजा करने से संतुष्टि मिलती है और इसकी वजह से मैं बार बार ये करता हूँ। ठीक है, तो ये कंडीशन उसको देखने को मिलती है। ठीक है, उसके बाद में ऑब्सेसिव थॉट उसके दिमाग के अंदर आएगा, आक्रामक संबंधी, उसके बाद में स्मरण शक्ति हाथ संबंधी शंकाएँ विचार, उसके याददाश्त उसको कम हो जाएगी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि लॉक लगा के गया, मेन गेट पे गया, उसके बाद में दिमाग में आया कि मैंने लॉक बंद किया है या नहीं किया है, तुरंत वापस आएगा और देखेगा तो लॉक बंद है, परंतु इस प्रकार से वो घूमता रहता है, फिरता रहता है। ठीक है, उसके बाद में बार बार सफाई करने की क्रिया को बाध्यता, बार बार हाथ धोएगा, ताला क्या लिखा हुआ है, तालों तालों दरवाजों को चेक करना, बार बार चेक करता है, बच्चों की सुरक्षा को बार बार संभालता है, वस्तुओं को बार बार व्यवस्थित ढंग से जमाता है, <coughs> वस्तुओं को क्या करेगा, बार बार व्यवस्थित जगह पे रखता है, सामानों की सूची बनाते रहता है, लिस्ट बनाता रहता है कि क्या लाना है, क्या करना है, है ना।
उसके बाद में बार बार काल्पनिक गलतियों के लिए माफ़ी माँगता है। बार बार जैसे कुछ होता है तो अपने मन से ही माफ़ी माँगता है कि ये मेरी से गलती हुई है है ना, ये मैंने पाप कर लिया है। बार बार वस्तुओं को छूकर उनकी उपस्थिति को सुनिश्चित करता है, देखता है भाई अच्छा ये है ये है, फ्रिज है, टेबल है, कूलर है है ना, मेरा कुछ पॉकेट पर्स कहाँ रखा हुआ है, मेरा पेन कहाँ है, तौलिया कहाँ है, तो वो जाकर के इस प्रकार से टच करता है और देखता है। तो इस प्रकार के कंडीशन है उस व्यक्ति के अंदर देखने को मिलती है। उसके बाद में एक एग्जाम्पल के बारे में और बात करूँ कि वो घर के अंदर न्यूज़पेपर है, पत्रिका है जो बहुत पुरानी है, परंतु वो इकट्ठा करके रखेगा, स्टोरेज करके रखेगा नहीं, वो उसके दिमाग में ये रहता है कि ये सारी जो सामान है, ये न्यूज़पेपर है, पुराने हैं, ये है, ये सब सब मेरे काम की चीजें हैं, इसको मैं बाहर नहीं फेंकूँगा। यदि किसी कारण उसने सेलेक्ट कर दिया कि अच्छा ये कचरा है, उसको फेंक देते हैं, तो वो कचरा मेन रोड से उस साइड में फेंक दिया और फेंकने के बाद में रूम पे आता है और उसके दिमाग में ये आइडिया आता है कि मैंने काम की चीज है वो क्या कर दिया है, बाहर फेंक दी है। दौड़ करके वाप, फिर वापस जाएगा, कचरा चेक करेगा और उसमें कचरे में से, अखबार में से जो जो कचरा फेंका था उसमें टंटोलेगा कि अच्छा मेरा कोई काम काम की चीज तो नहीं रह गई है, ठीक है। तो इस प्रकार से वो उसके दिमाग के अंदर एक्टिविटी आइडिया आता है और जिसकी वजह से वो एक्टिविटीज करता है। जैसे आपने देखा होगा कि जो <clears throat> ये अपने कोई भी लेटर भेजते हैं, एनवेलप लिफाफा के अंदर पैक करते हैं और उसके बाद में उसके ऊपर गम लगा करके स्पीड पोस्ट करने के लिए पोस्ट ऑफिस जाते हैं, तो क्या करता है वो एनवेलप के अंदर लिफाफा डाल दिया, एनवेलप के अंदर लेटर डाल दिया है, लिफाफा के अंदर लेटर डाल दिया है, बंद कर दिया है और फिर वो जाने लगता है। उसके दिमाग के अंदर आया कि मेरे इसके अंदर मैंने जो लेटर है, जो लिखा है, जिसको भेजना है, वो मैंने डाला या नहीं डाला, फिर वो वापस उसको क्या करता है, खोलता है। तो इस प्रकार से उसके दिमाग के अंदर आता है, खोलता है तो उसके अंदर तो लेटर ऑलरेडी है, परंतु उसके दिमाग में इस प्रकार से आइडिया देखने को मिलता है, विचार आता है और जिसकी वजह से वो एक्टिविटीज करता है। इस प्रकार की कंडीशन देखने को मिलेगी बच्चों। तो ये सिम्टम देखने को मिलते हैं। कौन कौन से सिम्टम देखने को मिलेगा? गंदगी, असुरक्षा, लैंगिक संबंधों, धर्म धर्म दर्शन संबंधी, आक्रामक आक्रामक संबंधी, स्मरण शक्ति उसमें लॉस हो जाती है और जिसकी वजह से बार बार एक्टिविटीज करती है, करता है, जिसमें बार बार सफाई करना, ताले दरवाजा को चेक करना, बच्चों की सुरक्षा को बार बार संभालना, वस्तुओं को बार बार व्यवस्थित ढंग से जमाना रखना, वो अपना कार्य करता रहता है सारा दिन, जिसका उल्टा पुल्टा जैसे बोलते हैं उल्ट पुल्ट करते रहना है, जिस जबकि कोई उसका कोई मकसद मतलब नहीं है। उसके बाद में मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं। अब क्या किया बच्चों, ऑब्सेसिव OCD के बारे में बात कर दिया, डेफिनेशन क्या है, उसका इंट्रोडक्शन क्या है, क्या क्या कारण हो सकते हैं, कौन कौन से लक्षण है वो देखने को मिलते हैं, अब किस प्रकार से उसका ट्रीटमेंट करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है बच्चों।
अब बात करते हैं जीएनएम अपने थर्ड ईयर की क्लास बच्चों नौ बजे से है, ठीक है, नौ बजे से, नौ बजे से होगा, नौ बजे के बाद में पांच दस मिनट ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। अरे भाई समझ में आया बच्चों? अब बात करते हैं मेडिकल मैनेजमेंट। OCD है उसका मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले मेडिकल मैनेजमेंट करेंगे। मरीज में मौजूद रोग लक्षणों के प्रकार व गंभीरता के अनुसार चिकित्सक निम्न दवा समूह में से मरीज के लिए सर्वाधिक उपयोगी दवा का सेलेक्ट कर मरीज के लिए प्रेस्क्राइब करता है। विभिन्न प्रकार की प्रचलित दवाएं हैं जो निम्न प्रकार की है। अब इसके अंदर OCD, ऑब्सेसिव Compulsive disorder है, ब्रेन के, ब्रेन के अंदर आइडिया आता है, अनवेलकम आइडिया आते हैं, उस आइडिया को कम करना है। विभिन्न प्रकार की जो की जाने वाली एक्टिविटीज है उसको कम करना जरूरी है। तो इसके लिए डॉक्टर अपने क्या करता है, दवाई जो सिलेक्ट करके लिखते हैं, जिसमें सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स, जो ब्रेन के अंदर न्यूरोकेमिकल्स है, जो सेरोटोनिन है, उसके लेवल जो बढ़ जाता है उसको कम करना होता है, ठीक है। ये बच्चों selective serotonin reuptake inhibitors drugs है, ये एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स के अंदर आती है, ठीक है। तो ये दवाई दिया जाता है। कौन कौन सी दवाई देंगे, जिसमें फ्लुक्सेटिन, फ्लुवोएक्सामाइन और सर्ट्रेलिन। उसके बाद में है सर्ट्रोनाइन, नॉरएपिनेफ्रिन रीअपटेक इनहिबिटर्स, और जिसके अंदर क्या है, क्लोमिप्रोमामिन और वेन वेनलेफ्राएक्साइन, ठीक है। इसको बच्चों देख लेना, ये दवाई देते हैं। एक तो देते हैं एस एस आर आई, इसकी फुल फॉर्म भी याद रखना, फुल फॉर्म भी याद रखना बच्चों, सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स, जिसके अंदर क्या आएगा, ये तीनों दवाई आएगी, एक दो और तीन। उसके बाद में दूसरा दो, दो, दो दवाई है सर्टोनाइन नॉर एपिनेफ्रिन रीअपटेक इनहिबिटर्स, और जिसके अंदर रहेगा कोमिप्रामाइन, कोमिप्रामाइन ध्यान रखिएगा, कोमिप्रामाइन, वेनले वेनलेफे एक्साइन, ये दवाई होती है बच्चों। उसके बाद में बेंजोडाइजेपाइन, बेंजोडाइजेपाम, जिसमें अल्फ्लेक्स और क्लोना क्लोनेजेपाम है ना, अल्फ्लेक्स देते हैं, क्लोनाजेपाम देते हैं। उसके बाद में एंटीसाइकोटिक्स ड्रग्स के अंदर तो बच्चों मैंने आपको बताया हुआ है, हेलोपेरिडोल, क्लोजापाम है ना, एलोपेरिडोल है, क्लोनाजापाम है, ये सब दवाइयां देते हैं। तो एंटीसाइकोटिक्स दवाई देंगे, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स देंगे, ठीक है। बॉडी की एक्टिविटीज को क्या करेंगे, कम करने के लिए, ठीक है। ये बात आपको क्या रखना है, कैप्ट इन द माइंड के अंदर रखना है। ये बात आपको क्या है, ध्यान रखना है बच्चों। जो फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है, जितने भी फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है अकॉर्डिंग टू डिसऑर्डर, मैंने आपको फार्माकोलॉजी वाली क्लास के अंदर पूरा कंप्लीट रूप से बताया हुआ है, कौन सी दवाई है, ड्रग्स ऑफ चॉइस किस बीमारी के अंदर कौन सी ड्रग्स ऑफ चॉइस है, उसके बारे में बताया हुआ है, वहां से आप बच्चों देख सकते हैं। तो सबसे पहले है drugs therapy. Drugs, drugs therapy doctor decide करेगा, साइकेट्रिक डॉक्टर है वो डिसाइड करेगा कि ये ये दवाइयां देनी है, जिसके अंतर्गत इस प्रकार से ये दवाइयां देते हैं, इसको एक बार देख लेना। उसके बाद में इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी। अब इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी OCD के अंदर तो नहीं दिया जाता है, परंतु सामान्य OCD के रोगों में ईसीटी का प्रयोग नहीं किया जाता है, परंतु डिप्रेशन के साथ OCD वाले गंभीर अवस्था में ईसीटी प्रयोग की जाती है। जो सीवियर डिप्रेशन वाले मरीज होते हैं उसके अंदर OCD और डिप्रेशन प्लस OCD है, मतलब डिप्रेशन भी उसको है, उस व्यक्ति को डिप्रेशन है और साथ में OCD वाली बीमारी के लक्षण देखने को मिलते हैं, तो क्या करते हैं, ईसीटी देते हैं, इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी, करंट के झटके लगाए जाते हैं। ये भी बच्चों यूट्यूब पे वीडियो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ईसीटी क्या है, ईसीटी कितने प्रकार की होती है, कैसे देते हैं, क्या नर्सिंग केयर है, इंडिकेशन क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, तमाम प्रकार की बातें उस ईसीटी के बारे में बताया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं सर्जिकल ट्रीटमेंट। इसमें दो विधियों का उपयोग किया जाता है, जिसके अंदर ये कौन सी विधि है, सिन, सिंगुलोटॉमी या deep brain stimulation. Deep brain stimulation, brain का स्टिमुलेशन करवाया जाता है। उसके बाद में है trans cranial, trans cranial magnetic stimulate, magnetic stimulation किया जाता है। तो इसको देख लेना बच्चों सर्जिकल मैनेजमेंट के अंदर, बस ये दोनों ही आपने सर्जिकल मेथड है उसको ध्यान में रखना है, कैसे करते हैं क्या करते हैं उसको थोड़ा नहीं देखना है, ठीक है। उसके बाद में बिहेवियर थेरेपी, उनके व्यवहार के अंदर बदलाव लाया जाता है बच्चों। व्यवहार के अंदर क्या लाया जाता है, बदलाव लाया जाता है। कैसे बदलाव लाया, किन किन थेरेपी के द्वारा बदलाव लाया जाएगा। इसमें निम्न विभिन्न प्रकार की व्यवहार चिकित्सा विधियों का उपयोग किया जाता है, जिसमें exposure and response preven-, prevention, exposure and response prevention. इसके अंदर बच्चों बात करें, जैसे बच्चे को स्पून देते हैं, चम्मच को हाथ में पकड़ाते हैं, वो पहले नहीं पकड़ पाता है, फिर बाद में उसको ट्रेनिंग दी जाती है, फिर धीरे धीरे उसको जैसे ही वो स्पून अच्छे तरीके से हाथ में पकड़ लेता है तो ताली बजाते हैं या उसको कुछ चॉकलेट देते हैं। तो इस प्रकार से वो एक्टिविटीज बार बार करेंगे तो वो क्या करेगा, वो अपने अच्छी तरीके से स्पून है वो हाथ में पकड़ लेगा। तो इस प्रकार से जो ऑब्सेसिव Compulsive disorder है उन लोगों को पहले तो एंटीसाइकोटिक ड्रग्स है, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स है, बेंजोडाइजेपाम ड्रग्स है, ये सब दवाइयां देते हैं। साथ ही साथ में दवाइयों के साथ में इस प्रकार से अनवेलकम आइडिया आ रहे हैं, उनकी एक्टिविटीज कर रहा है, उसको कम करना है, उनको बताना है, समझाना है कि ये सही नहीं है, उनको प्रोत्साहित करना है, है ना। तो इस प्रकार से कंडीशन की जाती है। दूसरा है सिस्टेमिक डिसेंसिटाइजेशन। अब सिस्टेमिक, सिस्टेमेटिक डिसेंसिटाइजेशन के अंदर क्या होता है बच्चों, आपने देखा होगा कि बिहेवियर सिस्टेमेटिक डिसेंसिटाइजेशन एसडी, इसके अंदर व्यक्ति को, किसी व्यक्ति को डर लगता है, जैसे रोड को क्रॉस कराना, रोड क्रॉस, रोड क्रॉस। अब रोड क्रॉस करवाएंगे तो क्या करना होगा, एक छोटा सा बच्चा है अपने मदर के साथ में है, जैसे ही रोड पे जाएगा वो डरने लग जाएगा, नहीं मेरे से नहीं होगा। तो अब रोड के क-, किनारे पे एक मदर खड़ा, खड़ी हो जाती है और बच्चे को क्या देती है, आइसक्रीम देती है। उसका ध्यान है वो आइसक्रीम की तरह चला जाता है। फिर बाद में धीरे धीरे दूसरे दिन आते हैं, आइसक्रीम लेके आते हैं और उस प्रकार से मदर है वो जो रोड के उस किनारे पे चली जाती है। फिर बाद में <coughs> वो नहीं आता है तो क्या करते हैं, उसको आइसक्रीम को इस प्रकार से दिखाते, पकड़ने के लिए बोलते हैं कि लीजिए लीजिए लीजिए, इस प्रकार से लेने के लिए बोलते हैं। तो वो आइसक्रीम लेने के लिए उस प्रकार से आता है, उसका ध्यान उस आइसक्रीम की तरह होता है और वो रोड को क्रॉस कर लेता है। फिर बाद में तीसरे दिन मदर अकेली वहां पे खड़ी रहती है और उसके बाद में बोलते हैं कि क्रॉस करिएगा आपको आइसक्रीम मिलेगा। तो इस प्रकार से बार बार उसको आदत में डाला जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से अनवेलकम आइडिया आ रहा है उस दिमाग के अंदर, तो उसको क्या करते हैं, बार बार उसको समझाया जाता है, नहीं ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है, उसको आदत के अंदर डाला जाता है, ठीक है। उसके बाद में फ्लूडिंग के बारे में बात करते हैं। फ्लूडिंग बच्चों आपने देखा होगा कि फ्लूडिंग के अंदर क्या होता है, फ्लूडिंग, इस फ्लूडिंग के अंदर फोबिया, डर होता है, फोबिया, फोबिया होता है। फोबिया का मतलब क्या होता है, डर। उस व्यक्ति को डर लगता है।
जैसे मैं कहूँ कि एक व्यक्ति है, वो ऊंचाई से डर लग रहा है, अंधेरे से डर लग रहा है, तो अंधेरे से डर लग रहा है तो उसको क्या करते हैं, एकदम अचानक इस रूम के अंदर बंद कर देते हैं। फ्लूडिंग के अंदर क्या करते हैं, एकदम रूम के अंदर अचानक पंद्रह मिनट के लिए बंद कर देता है, बच्चा क्राई क्राई करता है, फिर खोल देते हैं। दूसरे दिन उसको क्या कर देते हैं, आधा घंटा के लिए कर देते हैं। तीसरे दिन क्या करते हैं कि लाइट चालू है और एक इमेज है वो रख दिया, और उसके बाद में क्या करते हैं कि लाइट को बंद कर देते हैं। फिर बाद में वो उसको डर लगता है कि क्या हुआ क्या हुआ, वो तोड़ फोड़ इधर उधर कुछ टाइम के लिए करता है। फिर बाद में लाइट को ऑन करते हैं तो फिर बाद में उसको देखता है कि नहीं ऐसा इसमें तो कुछ नहीं होता है, अंधेरा हो या कुछ भी हो, उसके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है। ठीक है, तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से फ्लूडिंग के अंदर क्या करते हैं, फोबिया होता है, डर होता है, उसको भगाया जाता है। ठीक है, रूम के अंदर बार बार बंद करके उसको प्रैक्टिस किया जाता है, उसको हैबिचुअल किया जाता है और उसके कॉन्फिडेंस लेवल को क्या किया जाता है, बढ़ाया जाता है। उसी प्रकार से उसके अंदर, व्यक्ति के अंदर डर है, ऑब्सेसिव Compulsive disorder वो करता रहता है, डर है मेरे को ये हो जाएगा, मेरे गंदगी है हाथों में, है, रूम बंद किया है नहीं किया है, उसको कॉन्फिडेंस लाया जाता है कि आपके दिमाग के अंदर इस प्रकार से जो अनवेलकम आइडिया आ रहा है ये गलत है, ये अतार्किक है, ये काल्पनिक है, ऐसा थोड़ी हो सकता है। आप अभी लॉक लगा के आए, आपके पास में चाबी है, ऐसा कैसे हो सकता है? एक बार उसको देखिए, आपको आपके दिमाग के अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, है ना, कि नहीं ये ऐसा हो भी नहीं सकता है। तो इस प्रकार से उसको क्या किया जाता है, उसके बिहेवियर को चेंज किया जाता है। उसके बाद में थॉट ब्लॉकिंग की जाती है, होने वाले आइडिया है, उसके आइडिया जो आ रहे हैं उसको क्या कर देते हैं, ब्लॉक कर दिए जाते हैं, रोक दिए जाते हैं, मेडिसिन से रोका जाता है। ठीक है, उसके बाद में है मॉडलिंग। अब मॉडलिंग के अंदर जिस प्रकार से आपने देखा होगा, मॉडलिंग के अंदर फ़िल्म के अंदर क्या होता है, मॉडल, मॉडलिंग होते हैं, अलग-अलग मॉडल पेश किए जाते हैं। सबसे पहले किस प्रकार से एक्टिविटीज करना है, कैसे डांस करना है, उसके बारे में जो बताया जाता है। जैसे मैं कहूं कि धोती कैसे पहनना है, कुर्ता कैसे पहनना है, छोटे बच्चे को बताते हैं। फिर बाद में उनको एक्टिविटीज करने के लिए बोला जाता है। फिर बाद में वो बार-बार करते हैं, है ना। उन जैसे ही वो सही तरीके से कुर्ता पहन लेता है तो उसको ताली बजाते हैं, उसको कुछ चॉकलेट देते हैं, कुछ इनाम देते हैं, उनको प्रोत्साहित करते हैं। तो इस प्रकार से <coughs> मॉडलिंग वाली प्रक्रिया करवाई जाती है कि भाई आप इस प्रकार से अब आज दिन के अंदर पांच से सात या तीन चार बार हाथ धोएंगे, उसके बाद में ज्यादा हाथ नहीं धोना है। फिर जैसे ही वो हाथ नहीं धोएंगे, एक्टिविटी नहीं करेंगे, उनके दिमाग में आता है, बोले नहीं नहीं मना किया हुआ है, उसको हैबिचुअल में डालना है बच्चों। ठीक है, उसके बाद में एवर्सन थेरेपी, एवर्सन थेरेपी जिसके अंतर्गत किसके अंदर दिया जाता है बच्चों, एवर्सन थेरेपी एल्कोहलिज्म है, एल्कोहलिज्म।
तो उस प्रकार के अंदर मैंने अल्कोहलिज्म के अंदर आपको बताया था कि बिना बताए शराब छुड़वाए, तो अल्कोहलिज्म के अंदर एवर्सन थेरेपी दी जाती है। अब यहाँ पे क्या है, मतलब इसको पनिशमेंट दिया जाता है, ठीक है ना। पनिशमेंट के रूप में उनको इस प्रकार से एक्टिविटीज करोगे तो पनिशमेंट दिया जाएगा, ठीक है। तो ये कंडीशन की जाती है, बिहेवियर के अंदर चेंजेस लाया जाता है। उसके बाद में ध्यान के अंदर meditation and relaxation therapy, yoga है ना, योगा करने के लिए कहा जाता है। साइकोथेरेपीज का प्रयोग इस रोग के अंदर क्या करते हैं, निम्न प्रकार के मनोचिकित्सक विधियों का प्रयोग किया जाता है। ग्रुप थेरेपी, लोगों को ग्रुप में बिठाया जाता है, वो अपनी भावनाओं को निकालने के लिए बोला जाता है। उसके बाद में फैमिली थेरेपी, फैमिली के अंदर विभिन्न प्रकार की जो कलह है उसको सुलझाया जाता है, लोगों के घर में सामने सबके साथ में बिठाया जाता है। होने वाली एबनॉर्मल घटना के बारे में घर के लोगों का सपोर्ट के साथ में उनको बताया जाता है, ये गलत है, ये सही नहीं है, ऐसा नहीं करना है, है ना, लोग क्या कहेंगे। तो इस प्रकार से फैमिली सब थेरेपी दी जाता है। उसके बाद में सपोर्टिव थेरेपी, सपोर्टिव थेरेपी के अंदर विभिन्न प्रकार के उनके सपोर्टिव कार्य किए जाते हैं। उन व्यक्ति को मेंटल वेंटिलेशन, मतलब खुल खुल करके बात करने के लिए बोला जाता है कि आपके दिमाग के अंदर आखिर में हो तो हो क्या रहा है, क्यों इस प्रकार से हो रहा है, कब से हो रहा है, क्या कोई आपके दिमाग में टेंशन है। तो वो खुद बोलता है कि ऐसा ऐसा मेरे को ऐसा कभी हुआ था, इस वजह से हुआ है। तो खूब खुल खुल से बात खुल के बात करेगा और जिसकी वजह से ब्रेन के अंदर सारी जो अनवेलकम आइडिया आ रहा है वो खत्म हो जाएगा और धीरे धीरे ये प्रक्रिया क्या हो जाएगी बच्चों, कम हो जाएगी। उसके बाद में nursing manage obsessive compulsive disorder रोगी की नर्सिंग देखभाल, नर्सिंग देखभाल के अंदर बात करते हैं तो सबसे पहले हिस्ट्री कलेक्शन करना है। कलेक्शन ऑफ द हिस्ट्री, क्या कंडीशन है, कब से है, कितने टाइम से है, फैमिली हिस्ट्री क्या है। उसके बाद में उसका ये मानसिक स्थिति का आकलन, मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन करते हैं। मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन, इसके, इसकी फुल फॉर्म भी ध्यान रखना बच्चों, mental, mental status examination, examination, mental status examination करते हैं। इसके पैरामीटर्स होते हैं, उसको देखना है। रोगी में बाध्यता, शंका, विचार उत्पन्न करने वाले कारकों को कम करने का प्रयास करना है। जो एक्टिविटीज कर रहा है उसको बोलना नहीं ऐसा नहीं करना, टोकना है, उनको बताना है ये गलत है, ये इससे कुछ होने वाला नहीं है, इससे समय की बर्बादी होती है, आपके दिमाग में भले ही आता है परंतु ये ऐसा नहीं करना है, ठीक है, ऐसा उनको बताना है। रोगी को शांत, भयमुक्त वातावरण प्रदान करना है। बाध्यता क्रियाओं को धीरे धीरे रोकने के लिए समझ पैदा करना है कि भाई आप इस प्रकार से करते हो, कहाँ से बैक्टीरिया वायरस आ गया हाथों में, क्यों, कहाँ से गंदगी आ गई, उनको समझाना है। फिर उसके दिमाग में आएगा अच्छा हाँ बात तो सही है, इससे तो कोई मतलब है नहीं, ठीक है। रोगी को तय समय पर औषधि प्रदान करना, क्योंकि दवाइयाँ मेंटल डिसऑर्डर के अंदर दवाइयाँ हैं, एक तो एकदम बंद नहीं करनी है, विड्रॉल नहीं करना है, ठीक है। दूसरी है समय, जो तय समय किया गया है कि सुबह देना है, शाम को देना है, कितना देना है, कितने महीने के लिए चलेगा, ये सब ध्यान रखना है। रोगी में सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार बनाए रखना है, रोगी में बाध्यता क्रियाओं के समय नष्ट होने से बचाने में इंसाइट पैदा करना है ताकि वो अपने आप को कमी लाने का प्रयास करे। रोग कारक चिंताओं विचारों को व्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करें। रोगी में आत्मविश्वास में वृद्धि करना, रोगी की नई रुचिकर गतिविधियों को करने के लिए प्रोत्साहित देना, रोगी को ध्यान बटाने वाली क्रियाओं में व्यस्त करना, रोगी को बार बार नहाता नहा, नहाता या हाथ धोता है तो उसे रुचिकर साबुन व पानी उपलब्ध करवाना ताकि उसका ध्यान उसकी इस आदत पर जाए और वो इसे कम कर सके। मतलब आ, कि उसको बोलते हैं कि बार बार उसको नहा स्नान करने का मन करना है तो दो साबुन दे दो, पानी दे दो, वो बार बार परेशान हो जाएगा, बोलेगा नहीं नहीं ये सब फालतू है, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रक्रिया की जाती है, बताई जाती है। और एक मरीज को साइकोलॉजी सपोर्ट देना, उनको प्रक्रिया के बारे में बताना, लाइक डिसलाइक और क्या सही है क्या गलत है उसके बारे में उनको बताना समझाना, ठीक है। दवाइयां देना, फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट और therapy, behaviour therapy, psycho analysis therapy, ये सारी थेरेपी है बच्चों, वो क्या किया जाता है, दिया जाता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो के अंदर ऑब्सेसिव Compulsive disorder, उसके बेसिक इंट्रोडक्शन, उसका डेफिनेशन, उसके कारण, उसके साइन सिम्टम और मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के अंदर फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, ड्रग्स थेरेपी देते हैं और नर्सिंग मैनेजमेंट मतलब नर्स के द्वारा किया गया कार्य जब व्यक्ति हॉस्पिटल के अंदर भर्ती होता है तब, ठीक है। तो आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। आपका दिन शुभ रहे। और अब पांच मिनट के बाद में क्लास स्टार्ट होगा जीएनएम थर्ड ईयर मिडवाइफरी, जो कल अपने टॉपिक स्टार्ट किया था, कौन सा, पीपीएस और एएनएम सेकेंड ईयर के लिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।